Good evening and welcome everyone. My name is Diamond Gupta and I'll be your host and instructor for this session. नमस्कार सभी को, मेरा नाम डायमंड गुप्ता है और हमारे साथ विनय भंडारी सर अवेलेबल हैं और हम लोग करेंगे वो करेंगे 27 मार्च 2024 के लिए।
नमस्कार सबको।
देखिए कतई खराब मार्केट था आज, आ, दिमाग तो बहुत खराब हुआ। ठीक है, हमने सुबह साढ़े दस बजे ट्रेड लिया था और एस एल आते आते शाम हो गई थी। और it's good to stay in a trade, कोई खराबी नहीं है ट्रेड में रुकने में, बट टारगेट आ जाता ना तो थोड़ा दिमाग में शांति रहता है। एंड uh, हर बार की तरह Bank NIFTY बहुत दिन बाद भी मैं एक्सपेक्ट कर रहा था कि आज थोड़ा सा ट्रेंडिंग हो जाएगा, बिकॉज uh, बहुत दिनों से वैसे भी मार्केट वॉलेटाइल था। मैं एक्सपेक्ट कर रहा था कि आज ट्रेंडिंग धीरे धीरे मार्केट हो जाए, बट ट्रेंडिंग तो हुआ नहीं, ऊपर से लॉस अलग देखे गया। तो आज भी एक ऑलमोस्ट एक लाख बीस हजार, हाँ एक बीस एक तीस का आस, आसपास तो आज भी लॉस बुक करा है। Let's see close position and we here we have Bank Nifty. अभी अगर एक बार वीकली कैंडल्स देख लेते हैं ना तो अपने को समझ में आएगा कि पिछले दो तीन हफ्ते में हुआ क्या है। अगर आप ध्यान से देखें ना, इस सपोर्ट लाइन को मार्केट अभी भी थोड़ा रिस्पेक्ट कर रहा है और अभी भी दो तीन बार बैक टू बैक इसको टेस्ट कर चुका है और आज भी गैप अप गैप डाउन खोल के लगे हाथ पहले ही कैंडल में रिकवर कर गया था। तो मुझे कहीं ना कहीं लगा था कि जो वो बाइंग आई है ना पहले कैंडल में, वो कहीं ना कहीं मार्केट को खींच के लेके जाएगी, तो उसकी वजह से मैंने बाइंग करी। बाइंग करी तो करी मैंने निफ्टी में, निफ्टी में करी, Bank NIFTY में नहीं करी। अब आप अगर डेली वीकली कैंडल देखोगे ना तो ये दिख रहा है आपको लोअर लो बन रहा था। अब मार्केट इधर एक बार लो आया, हाई आया। अब इस चीज को मार्केट सस्टेन करेगा या फिर लोअर लो बना के इस चीज को तोड़ के नीचे निकल जाएगा, नॉट श्योर। अब मैंने दो तीन हफ्ते पहले एक प्रेडिक्शन करी थी, तब कुछ भी नहीं था। मेरे को लग रहा था कि या तो इंडिया इंडिया चाइना के बीच में, इंडिया पाकिस्तान के बीच में कुछ हो जाएगा, या फिर पता नहीं रशियन एग्रेशन कुछ ना कुछ आपको देखने को मिलेगा। तो अभी वीकेंड के अंदर अपने को बहुत सारे न्यूज मिले। फ्राइडे को मॉस्को में अटैक हो गया, मॉस्को में या मॉस्को में अटैक हो गया, ठीक है। अब आ, रशिया ने क्या कर दिया, वॉर डिक्लेयर कर दिया है। पहले मिलिट्री एग्रेशन, मिलिट्री वो ऑपरेशन बोल रहे थे, अब वॉर डिक्लेयर कर दिया। आ गया इंडिया चाइना का स्टैंड ऑफ हो गया, अफगानिस्तान और पाकिस्तान के बीच में झड़प हो गई है, और अब कहीं ना कहीं उस चीज की वजह से आपको देखने को मिलेगा कि पाकिस्तान अनस्टेबल होगा। पाकिस्तान में इलेक्शन हो चुके हैं, रशिया में इलेक्शन हो चुके हैं, तो अब ये लोग एग्रेशन करने से पीछे नहीं हटेंगे। अब मुझे पता नहीं है कि क्या होने वाला है। So be little bit cautious अगर आप नया पोजीशन बना रहे हैं मार्केट में। आ, मैं थोड़ा सा इंटरनेशनल अफेयर्स फॉलो करता हूँ, इसलिए मेरे को थोड़ा बहुत पता है, मेरे को अंदाजा रहता है, बट नॉट श्योर अभी क्या होने वाला है मार्केट में। मैं आज फिर भी बाइंग के साइड बैठा हुआ था, कहीं ना कहीं मार्केट ब्लफ करेगा इस चीज का मेरे को थोड़ा अंदाजा था। मैं एक पोजीशन घर भी लेके गया हूँ, जो पोजीशन घर लेके गया हूँ मैं उस अकाउंट में भी पोजीशन दिखाऊंगा, क्योंकि उसमें भी सत्ताईस अट्ठाईस हजार का एसएल मैंने लिया है।
So let's see on the daily candle what exactly the market is doing. अगर आप ध्यान से देखोगे तो आपको पता चलेगा मार्केट नीचे आया, ऊपर गया, नीचे आया, ऊपर गया, नीचे आया। अब यहाँ पे जो नीचे खुला ना, मेरे को गैप डाउन खुलते ही मेरे को इंस्टिंक्ट था कि मार्केट रिकवर तो नहीं करना चाहिए, और जैसे ही उसने पूरा पूरा रिकवर किया तो कहीं ना कहीं मेरे बैक ऑफ द माइंड मेरे चल रहा था कि अब पता नहीं क्या होने वाला है। तो उसके बाद मैंने जो पोजीशन क्रिएट किया वो निफ्टी में था। मार्केट यहाँ आया, नीचे आया, यहाँ के आसपास मैंने पोजीशन क्रिएट करा निफ्टी में। तो मैं पोजीशन आपको अगर दिखा दूं, ये जो कैंडल था कहीं ना कहीं इस पोजीशन के आसपास ये इनसाइड बार बना था ऑप्शंस में, ये वाला पोजीशन, ये कैंडल। और आप देखो साढ़े दस बजे ट्रेड लो आप, और शाम के दो ढाई बजे तक आप बैठे रहो और एसएल लो, उसके बाद दिमाग बहुत खराब होता है कि चार घंटे एक ट्रेड पे बैठे रहो। It's not a easy task. और कई बार ऐसा हुआ कि बीस तीस हजार प्रॉफिट फिर नेगेटिव, फिर बीस तीस हजार प्रॉफिट फिर नेगेटिव, तो दो बार ऐसा हुआ। And I was not fine with that, क्योंकि मैं एक्सपेक्ट कर रहा था कि मार्केट आज थोड़ा ट्रेंडिंग हो जाए। जहां तक निफ्टी का सवाल है, निफ्टी तो साइडवेज रह गया, लेकिन Bank NIFTY कहीं ना कहीं नेगेटिव, ये जो दो तीन कैंडल हुए सो लोअर लो बनने लगे। आखिरी के तीन कैंडल में उसने थोड़ा बहुत हॉल्ट किया है, वो चीज मुझे कहीं ना कहीं मार्केट में पॉजिटिव दिख रहा है, क्योंकि जैसे ही इस लेवल के नीचे क्लोजिंग दिया था, कहीं ना कहीं लॉट ऑफ सेलर्स जो थे उन लोगों ने पोजीशन काटी होगी, इसकी वजह से मार्केट कहीं ना कहीं मुझे लगता है कि ऊपर की तरफ क्लोज दिया। I request, I request Vinay sir कि वो आपको थोड़ा सा डेटा देख के भी बताएंगे। एक फिन निफ्टी का हीरो जीरो ट्रेड जो मैंने लिया था, बहुत बढ़िया ट्रेड था। फिन निफ्टी का ट्रेड आपको दिख रहा होगा सिक्सटी फाइव थाउजेंड का लॉस, लेकिन ट्रेड का जो टारगेट था ऑलमोस्ट ढाई लाख रुपए का था, तो मुझे लगता है कि बहुत अच्छा ट्रेड था। मैंने यहाँ कहीं लिया था और बीस रुपए के अंदर मेरा ट्रेड था, और बीस रुपए पे ट्रेड था, और उसके बाद वो तीस रुपए गया भी, जीरो का मेरा एसएल था, तीस रुपए वो गया भी, और उस समय मेरे पास कुछ तो चालीस पैंतालीस हजार का प्रॉफिट भी था, बट then वो सस्टेन नहीं कर पाया। मेरा एक्चुअल टारगेट ये था कि मार्केट अगर ऊपर निकलता है इस एरिया से, इस रेजिस्टेंस को दो तीन बार टेस्ट कर चुका था, इस कैंडल के आसपास मेरे पास बीस तीस हजार का प्रॉफिट था। अगर मार्केट आठ सौ रुपए भी छूता तो मेरा टारगेट जो है साठ पैंसठ रुपए के आसपास का था, मेरे को अच्छा टारगेट मिलता और कम से कम दो ढाई लाख रुपए मेरे को एक ही बार में देखने को मिलता। मैं खुश हो जाता, चुपचाप प्रॉफिट निकालता। महीने का अंत है, अभी मार्केट ट्रेंडिंग होने वाला, जो भी होने वाला कल होने वाला है, ठीक है। सो बी प्रिपेयर्ड। मैंने पोजीशन कैरी फॉरवर्ड तो कर दिया, लेकिन मार्केट क्लोज होने के बाद मेरे दिमाग में चल रहा था कि पता नहीं शायद नहीं करता तो मेरे लिए अच्छा होता, क्योंकि कल फ्रेश ब्रेन से मैं ट्रेड ले सकता था। But that's okay, what happened has happened, nothing to think about it more. ज्यादा सोचूंगा वैसे ही दिमाग खराब होने वाला है, ठीक है, बेटर है कि ना सोचो। अब देखो मार्केट ये वाला पोजीशन जो है ना फोर्टी सिक्स सिक्स हंड्रेड बहुत अच्छे से होल्ड करा इसने, सुबह भी होल्ड करा, शाम को भी होल्ड करा, एक बार ब्रेक करने का कोशिश किया लेकिन फिर होल्ड करके चला गया, ठीक है। अब मुझे कहीं ना कहीं लगता है जो आज का हाई है ना वो बहुत क्रूशियल होने वाला है। ये हाई अगर मार्केट तोड़ देता है, ठीक है, तो फोर्टी सिक्स सेवन हंड्रेड के ऊपर कल बाइंग आने वाली है। अब कल सबसे बेस्ट चीज होगा कि मार्केट गैप अप खुले, ठीक है। गैप अप के बाद मार्केट थोड़ा सा नीचे आए, इधर के आसपास अगर एट हंड्रेड के लेवल्स में खुला, नीचे आएगा, यहां सपोर्ट लेगा, and then the market would follow for a buying candle. अगर मार्केट ऊपर जाता है तो मेरा जो ट्रेड है ऑप्स्ट्रा में मैंने बना के रखा है, I will show you guys the trade and here you go, this is Bank Nifty trade. अभी छब्बीस हजार का आपको नुकसान दिख रहा है, but then wait one moment, इसको 45 लॉट्स कर दो आप। And what was the average price, I will tell you, 140 rupees. Okay correct. So maximum नुकसान जो हो सकता है इस ट्रेड में वो दो लाख रुपए का हो सकता है, एंड मैक्सिमम प्रॉफिट जो होगा इस ट्रेड में वो होगा चार लाख सैतालीस हजार। तो one is to two point five के आसपास। मुझे लगता नहीं है कि इतना बड़ा मोमेंटम होने वाला है, बट then कल Bank NIFTY का एक्सपायरी है। अगेन वन मोर थिंग, पिछले महीने तक क्या हो रहा था कि Bank NIFTY और nifty का जो एक्चुअल मंथली एक्सपायरी था वो लास्ट के थर्सडे में हो रहा था, लेकिन कल से क्या होने वाला है, वो एक्सपायरी आपका वेडनेसडे को ही होके खत्म हो जाएगा। तो बैंकिंग एक्सपायरीज कल है, बैंकिंग एक्सपायरीज है, हमारा Bank NIFTY का एक्सपायरी कल है और स्टॉक्स का एक्सपायरी परसों है। तो कल कहीं ना कहीं मुझे लगता है कि वॉलेटिलिटी ज्यादा हो जाएगी, ठीक है, मंथ क्लोज होने वाला है। Again April will be a truly volatile month, लेकिन शॉर्टिंग मत करना, ऑप्शंस बाइंग करना है मेरे को। मैं रीजन आपको बताता हूँ क्यों। आईवी बहुत ऊपर रहेगा, आईवी इंट्रेंस क्या, आईवी, आईवी का फुल फॉर्म क्या होता है Vinay sir? Sorry, Implied volatility.
Implied volatility.
तो वॉलेटिलिटी जितना ज्यादा रहेगा उतना आपको ऑप्शंस में प्राइस प्रीमियम ज्यादा देखने को मिलेगा। जब ऑप्शंस के प्रीमियम आपके फेवर में रहेंगे, it's better to do a buying trade rather than a selling trade. ऐसा नहीं होने वाला कि ऑप्शंस डीके होने वाला है, ठीक है। तो डीके कम होएगा, ट्रेड ज्यादा बढ़िया बनेगा, तो बेटर है कि आप बाइंग साइड ही जाओ, ठीक है। मैं भी बाइंग साइड ही प्लान करूँगा, ज्यादा से ज्यादा ऑप्शन सेलिंग करूँगा नहीं, जबकि मेरे पास अगले महीने अच्छा खासा कैपिटल है सेलिंग करने के लिए, ऑलमोस्ट टू सी आर के आस, का आसपास मेरे पास अकाउंट में कैपिटल रहेगा सेलिंग करने के लिए, but I am not going to do selling part, I will do buying part itself. भले ही शायद मैं एक टाइम पे लॉट साइज जाके बढ़ा दूँगा अगर पहले दस दिन के अंदर मेरे को प्रॉफिट हो जाता है, क्योंकि पहले दस दिन ही प्रॉफिट निकालना मुश्किल होएगा। ग्यारहवें दिन के बाद कम से कम पच्चीसवें दिन तक बहुत अच्छा ट्रेंडिंग मार्केट रहना चाहिए, ये मेरी कहीं ना कहीं गट फीलिंग कह रही है। Let's see how exactly the market is going to proceed. अब कल कहीं भी अगर मार्केट 46,600 के नीचे खुला, there will be an immediate panic situation in the market, और मेरे को कहीं ना कहीं लगता है कि मार्केट स्लिप होके 46,250 के आसपास स्लिप करेगा और ये गैप क्लोज करने की कोशिश करेगा। मुझे एक्सपेक्टेशंस थी कि आज अगर नीचे जा रहा है ना, एटलीस्ट नेगेटिव ट्रेड लेके मार्केट कम से कम नीचे ही क्लोज कर जाएगा। अगर नीचे क्लोज कर जाता तो मैं कंफर्टेबल हो जाता कि चलो नीचे क्लोज करके आई एम वेरी हैप्पी, ठीक है। बट then हुआ नहीं वो चीज, एंड फाइनली उसने पॉजिटिव ही क्लोज कर दिया। अगर नीचे भी जाता तो पुट खरीद के काम कर सकते थे। And the last support would be 46,100। अगर 46,100 के नीचे मार्केट टूटता है, क्रैश आएगा, क्रैश तो नहीं कह सकता, करेक्शन कह सकता है, आएगा, अच्छा खासा आएगा, ठीक है, लंबा चौड़ा आएगा। और यूएस मार्केट एक बार देख लेते हैं,
फ्लैट है, थर्टी पॉइंट पॉजिटिव।
थर्टी पॉइंट पॉजिटिव है ना, चलो अभी तो फ्लैट है, बट दिन के अंत में पता नहीं कौन सा न्यूज हिट करने वाला है।
फ्लैट।
अभी कहाँ रात हो रही है अभी इसराइल में ना, इसराइल में भी पैनिक सिचुएशंस है कुछ तो। यूएस ने कुछ वो वोटिंग हुई थी, यूएस ने मना कर दिया, तो अभी यूएस यूके सॉरी इसराइल के प्राइम मिनिस्टर ने भी कैंसिल कर दिया यूएस का ट्रिप, तो वहाँ पे भी पैनिक सिचुएशन है। तो अभी रात हो रही होगी सॉरी सऊदी में, तो वहाँ पे भी पता नहीं कौन सी न्यूज आने वाली है, थोड़ा अभी पता नहीं है, ठीक है, let's see. रात भर के अंदर कोई न्यूज आ जाए तो वेल एंड गुड, अपन न्यूज का वेट कर रहे थे, बट मेरे पास नेगेटिव में ट्रेड नहीं है अभी, that is the only panic I am saying, but let's see how exactly the market pays off. Vinay sir please अपनी टिप्पणी दीजिए, सही किया गलत किया और क्या अच्छा हो सकता था और क्या करना चाहिए कल।
नहीं नहीं सही है। अ, ये है कि जो पोजीशन आपने बनाई है वो थोड़ी सी कैसा है ना, अभी बाजार हमें क्या दिख रहा है, दोनों तरफ मूवमेंट दिखा रहा है, बड़े मूवमेंट नहीं दिखा रहा है कि हमें एक बार में निफ्टी 200 200 पॉइंट प्लस दिखे, नीचे से फिर नीचे से रिकवर करते हुए नहीं दिखे, ऐसा नहीं- बड़ा मूवमेंट नहीं दिख रहा है निफ्टी में भी, Bank NIFTY में भी।
करेक्ट। हम्म हम्म हम्म।
और कल एक्सपायरी है, आपने मेरे ख्याल से परसों के हिसाब से बना लिया ट्रेड, मेरे को ऐसा लग रहा है परसों समझ के एक्सपायरी <laughs> इसलिए बना दिया।
करेक्ट। मेरा एक्सपेक्टेशंस क्या था ना कि मार्केट कल ही मूवमेंट कर जाए, अब पोजीशन ही रखी थी, तो नेगेटिव पोजीशन में मेरा था कि सत्तर अस्सी हजार का एसएल होएगा तो वो कर लेंगे, लेकिन ये पोजीशंस इतने ग्लोबल मार्केट्स में इतना कुछ हो रहा है ना, तो लास्ट लास्ट में मैंने वो पोजीशन को कवर कर दिया ऑप्शंस के साथ, वरना आप ये ट्रेड देखोगे ना, थोड़ा भी मेरे फेवर में आ जाता ना, मार्केट थोड़ा भी ऊपर होता तो उसमें प्रॉफिट होता और मैं फिर एग्जिट करके निकल जाता।
हाँ कल ही मूवमेंट कर जाएगा, लेकिन आपने हाँ हाँ
तो मेरा एक्सपेक्टेशन है कि मैं डेली एक या दो पॉइंट से लेट हो रहा हूँ। मैं उस दिन भी मैं पोजीशन शॉर्ट करने वाला था, फिर मैंने सोचा दो तीन दिन छुट्टी है, पता नहीं कौन सा न्यूज आ जाए और फिर मार्केट गैप अप खुल जाए, लंका लगेगी फालतू की।
एक हाँ
अगर वो भी लेके चलता तो आज दो लाख रुपए का मेरा को मार्केट ओपनिंग में ही प्रॉफिट होता, तो वो भी नहीं लिया।
हम्म हाँ।
कहीं ना कहीं ऊपर नीचे मार्केट चल रहा है, दिमाग खराब हो रहा है। और Bank NIFTY में तो अभी श्योर है ही नहीं कि पता नहीं कब रैली आएगी या कब डाउनफॉल आएगा, लेकिन कुछ तो हो, पैसा तो आए,
कल कल तो आपको गैप अप ही चाहिए ना, गैप अप होने के बाद भी मूवमेंट अपसाइड का बना रहे तो काम बढ़िया हो जाएगा।
बना रहे। करेक्ट। तो अगर कल गैप अप होता है उसके बाद रिट्रेसमेंट करता ना, तो वो पुट का ऊपर जो प्रॉफिट होगा ना, प्रॉफिट का पोजीशन काट के फिर उसको नीचे से मैं क्रिएट करूंगा एडजस्टमेंट में।
हाँ हाँ वैसा भी कर सकते हैं। वो तो आप एकदम डिसीजन ले लेंगे, मेरे को पता कहीं ना कहीं कुछ ना कुछ कर ही लोगे।
करेक्ट।
<laughs> तो है, ये है।
<laughs> जी चलिए।
चलो सही है, अभी देखते हैं निफ्टी देख लेते हैं थोड़ा सा। मैंने यहाँ पे लगा दिया निफ्टी के पूरे सब, और पूरा क्या करना है इसमें। देखो बाजार हमें क्या कर रहा है आज, जो बाजार ने करा, नीचे ओपन करा, ऊपर लेके आए, फिर पूरे दिन भर एक रेंज में जो भी ऑप्शन बायर्स होंगे उनके प्रीमियम गलाने वाला काम कर दिया है ना। तो यहाँ पर अब हमें क्या काम करना है, किस से करना है कल के लिए। कल Bank NIFTY की एक्सपायरी है, तो जो मूवमेंट Bank NIFTY में रहेगा, चाहे Bank NIFTY में अपसाइड का मूवमेंट रहे चाहे डाउन साइड में, वो मूवमेंट हमें निफ्टी में देखने के लिए नहीं मिलेगा। सही है, निफ्टी में देखने के लिए नहीं मिलेगा वैसा मूवमेंट। तो निफ्टी मेरे को क्या लगता है कल के दिन फ्लैट रह सकता है या पॉजिटिव रह सकता है, मेरे को नेगेटिव नहीं दिख रहा है एकदम से। सही है, एकदम से मेरे को नेगेटिव नहीं दिख रहा है। क्यों नहीं दिख रहा है नेगेटिव? आप ये देखो, जब नीचे gap up gap down open हुआ, यहाँ पर सेलर्स यहाँ तक एक्टिव हुए हैं, देखो यहाँ पर ओपन हुआ और ये सेलर्स यहाँ तक इसे एक्टिव करके ले गए और फिर बायर्स ने क्या करा, पूरा ऊपर तक लाके यहाँ पर क्लोजिंग दिया इसका। बायर्स यहाँ तक, नीचे से यहाँ तक लेके आए हैं बायर्स बाजार को। कहाँ से? 21948 से 22050 के भी ऊपर यहाँ तक खींच के लेके आए हैं। तो मतलब जहां भी सेलिंग आ रही है तो बायर्स आ जा रहे हैं, सेलिंग आ रही है बायर्स आ जा रहे हैं, सेलिंग आ रही है बायर्स आ जा रहे हैं। तो हमें ये देखने के लिए मिल रहा है कि भाई सेलिंग आ रही है बायर्स आ जा रहे हैं। और लास्ट में भी हमें कुछ थोड़े बहुत बायर्स एक्टिव होते हुए दिखे हैं। तो, तो अब मेरे को क्या लगता है बाजार कल क्या हो सकता है, किस तरह से कल जो मैंने जो डेटा देखा वो बिल्कुल <clears throat> एग्जैक्ट मेरे को आंकड़ा जिसे बोलेंगे वो नहीं दे पा रहा है, क्योंकि हमेशा आप बिल्कुल एग्जैक्ट आंकड़े को पकड़ लोगे ऐसा जरूरी नहीं है। तो अब मेरे को क्या लगता है मैं ये बताता हूँ थोड़ा सा आपको। देखो हम nifty में अगर फ्लैट ओपन होता है ना, फ्लैट ओपन होने के बाद ऊपर की तरफ निकलता है तो इस लेवल के ऊपर हम बाय करूंगा। मैं जो बाय करूंगा वो twenty one zero sixty five, twenty two zero sixty five sorry, इसके ऊपर निकलेगा तो बाय करूंगा। मेरा ये टारगेट रहेगा और ये टारगेट भी कल ही आ सकता है। अगर इसके ऊपर निकला ना nifty तो ये टारगेट कल ही आ सकता है twenty two one one eight से। फिर आने वाले कुछ दिन, मतलब एक आध दिन में फिर हमें ये लेवल भी देखने के लिए मिल जाएगा। तो कल फिलहाल मेरे को लगता है इस लेवल के ऊपर मैं बाय करूंगा nifty को, उससे पहले बाय नहीं करूंगा अगर फ्लैट ओपन हुआ तो। अच्छा, अगर गैप अप ओपन होता है तो मुझे पता है बायर्स भी आ रहे हैं सेलर्स भी आ रहे हैं। गैप अप ओपन होने के बाद मैं पंद्रह मिनट वेट करूंगा, पंद्रह मिनट का एक कैंडल बनने दूंगा, फिर उसके अंदर मैं तीन कैंडल बनने दूंगा, उसके अंदर मैं तीन कैंडल, फिर ब्रेकआउट जो मिलेगा उसके बाद बाय जाऊंगा। और अगर डाउन साइड का रहेगा तो नीचे पुट की तरफ जाऊंगा। मतलब मेरी बात को समझे, मैंने आप लोगों को बताया भी, अगर गैप अप मिलता है, बड़ा गैप अप, तो पंद्रह मिनट का कैंडल हमने मार्क करना है, इसके अंदर में तीन कैंडल बनने देने हैं। तीन कैंडल बनने के बाद ऊपर या नीचे निकलेगा तब मैं ट्रेड लूंगा। अगर पहले ही कैंडल में या दूसरे कैंडल में निकल गया तो फिर मैं नहीं लूंगा ट्रेड। से तो जरूरी नहीं है कि हमेशा ट्रेड लो, ऐसा भी जरूरी नहीं है। तो गैप अप की कंडीशन में मैं एकदम से नहीं रहूंगा, मैं बाई की साइड में कब जाऊंगा, जब गैप अप अगर मिल गया फिर थोड़ा सा रिवर्स होके नीचे आता है, यहाँ कहीं हॉल्ट करेगा तब मैं बाई का ट्रेड लूंगा। सही, नीचे में यहाँ कहीं इसके आसपास तब बाई का ट्रेड। तीसरी कंडीशन, अगर गैप डाउन रहता है तो मुझे पूरी उम्मीद है कि गैप डाउन के केस में रिवर्स ले लेगा, मुझे जहां तक लगता है, हो सकता है मैं गलत भी हूँ, लेकिन नीचे से रिवर्स ले लेगा बाजार। नीचे अगर ओपन होगा तो रिवर्स ले लेगा क्योंकि बायर्स आ जा रहे हैं। सही है, बायर्स कहीं ना कहीं एक्टिव हो जा रहे हैं। तो अगर गैप डाउन में मिलेगा तो फिर मैं कॉल साइड का ट्रेड लूंगा अप साइड के लिए। पहला टारगेट मेरा ये रहेगा, दूसरा ये रहेगा। से देखो अब एक्सपायरी है, महीने की आखिरी एक्सपायरी है, तो बाजार वोलेटाइल रहेगा। अभी आने वाले जो दो दिन रहेंगे वोलेटाइल रहेगा। कल आप Bank NIFTY देखना, इतना वोलेटाइल रहेगा आपका कुछ पूछो मत, ऐसे घुमाएगा Bank NIFTY ऊपर ऐसे नीचे, दोनों तरफ घुमाएगा आपको।
Bank Nifty. लेकिन निफ्टी उतना वोलेटाइल नहीं रहेगा कल। निफ्टी आपका परसों वोलेटाइल रहेगा, एक्सपायरी का दिन है, बहुत तेजी से वोलेटाइल रहेगा। मैंने जो आपको बताया था कि मेरी जो स्ट्रेटजी बताई थी वो 21,800 से 22,300 के बीच में मेरे को प्रॉफिट मिलेगा एक्सपायरी में। अब वो देखो यहाँ पर, और 22 पे सबसे ज्यादा प्रॉफिट। मैंने क्या ट्रेड बनाया था, 22,800 का कॉल बाय, 22,000 के कॉल मेरे सेल थे, यहाँ पर क्वांटिटी दो, एक के सामने दो, और 22,300 का कॉल बाय था, जिसमें मैक्सिमम प्रॉफिट मेरे को 22,000 की एक्सपायरी में मिलेगा। सही है, और रिस्क रिवार्ड के हिसाब से फेवरेबल ट्रेड है ये। अब गैप डाउन के केस में मैंने बताया कि मुझे लगता है कि रिवर्स कर जाएगा, तो मेरे को बाजार एकदम से खराब नहीं दिख रहा है कि एकदम से खराब होगा। देखो हमारा बाजार आज भी नीचे आया था, अच्छा खासा नीचे, लेकिन रिवर्स लिया, मतलब बायर्स एक्टिव हो रहे हैं। यहाँ भी देखो नीचे आने के बाद रिवर्स लिया है, एक्टिव हो रहे हैं बायर्स। ये देखो सेलर्स भी आ रहे हैं लेकिन बायर्स
प्री ओपन में तो सर दो परसेंट नीचे खुला था आज।
हैं। अच्छा खासा नीचे आया था ना निफ्टी।
हाँ, प्री ओपन दो परसेंट नीचे खुला था, मुझे तो लगा आज एक परसेंट तो मार्केट गिरता ही दिखेगा, लेकिन जब उसने प्री ओपन में ऑलमोस्ट डेढ़ परसेंट कवर किया, उसके बाद मार्केट जब वो ऊपर ग- जाने लगा ना फर्स्ट कैंडल में, इसीलिए मैंने बाइंग का प्लान बनाया, वरना मैं बाइंग छोड़ो, मैं आज सोच रहा था मैं ऑप्शन सेलिंग में चुपचाप बैठा रहूँगा out of the money sell करके।
हाँ हाँ।
लेकिन वो प्री ओपन में जो वो डेढ़ द- दो टका, फिर उसने डेढ़ टका कवर किया ना, उसकी वजह से कहीं ना कहीं मैं बाइंग पे बैठ गया, वरना मैं बैठता भी नहीं बाइंग पे आज।
हम्म। नहीं तो आप बाय साइड में तो सही बैठे हो वैसे, ऐसा कुछ नहीं।
करेक्ट करेक्ट।
हाँ,
अच्छा ही था ट्रेड वैसे।
बाय साइड में सही हो। मेरे को लगता है कि जाना चाहिए ऊपर कल, ऐसा लगता है।
हम्म।
Bank NIFTY भी थोड़ा सा, Bank NIFTY ज्यादा पिटा है आज है।
हम्म। आधा परसेंट पिट गया ना।
हम्म। लेकिन एक चीज देखो, निफ्टी काफी नीचे ओपन करा था,
हम्म।
Bank NIFTY उतना नीचे ओपन नहीं करा है।
Correct correct correct.
हम्म
Bank Nifty का एटलीस्ट हमें प्री ओपन पता नहीं चलता है, लेकिन निफ्टी का प्री ओपन जो मैंने देखा ना दो परसेंट, मेरे को तो लगा एक परसेंट नीचे खुली जाएगा क्योंकि यूएस फ्राइडे को किया था।
हम्म। देखो ये यहाँ आया ना Bank NIFTY, यहाँ से यहाँ ले गए, फिर इसे, फिर सेलर्स आए, फिर बायर्स आए।
करेक्ट।
लेकिन निफ्टी के हिसाब से देखेंगे तो उतने मतलब खुला गैप, गैप डाउन तो नहीं खुला था उतना बड़ा गैप डाउन जितना बड़ा निफ्टी खुला।
करेक्ट।
हम्म। ये लेवल के ऊपर बढ़िया हो जाएगा Bank NIFTY.
हम्म।
अगर कल ये लेवल निकलता ना 46804, फिर तो ये मतलब जो शॉर्ट वाले होंगे ना उन्हें फाड़ देगा फिर ये।
हाँ। करेक्ट करेक्ट करेक्ट, खत्म।
हाँ, शॉर्ट वाले को खा जाएगा ऐसा लगता है।
लेकिन ये गैप क्लोज करके मार्केट नीचे आएगा ना, मेरे मेरे हिसाब से। ये जो गैप।
नहीं अभी तो अपने को एक्सपायरी देखनी है ना,
करेक्ट।
तो कल की एक्सपायरी के लिए ये इस लेवल को निकालेगा तब जाके तेज हो जाएगा, फिर ये यहाँ का ही ले आएँगे, 47 48 तक ले आएँगे फिर।
करेक्ट।
हम्म, 48 कह रहा हूँ, 47,000 तक।
हम्म हम्म।
Forty seven thousand
हम्म। तो 400-500 पॉइंट का मूवमेंट हमें कल मिल सकता है, ये लेवल निकलता है तो 46,800 के ऊपर
करेक्ट.
ऐसा हो सकता है। चलो देखेंगे कल क्या रहता है ना।
चलिए देखते हैं, right? So with this, we conclude the session. I hope you guys enjoyed, understood what exactly we were trying to make you guys understand. And, uh, please follow risk reward. ठीक है, महीना अच्छा गया है, मेरा भी पीएनएल अच्छा खासा है, बारह पंद्रह बीस परसेंट पे प्रॉफिटेबल अभी भी है। ठीक है, बीस परसेंट के आसपास है। खाली वो लंका डुबई है मेरी, उसने क्या नाम है उसका, वोडाफोन ने। ठीक है, तो let's see how exactly that goes, right? And, uh, yeah, hope you have a lovely trading session. कल मैं लाइव रहूंगा anyways, so I hope you guys enjoy. Do take care of yourself and your family. You have a lovely evening ahead.
okay, धन्यवाद, धन्यवाद।
Take care of yourself.